हेलो डियर, तो फाइनली जो लोग उत्तर प्रदेश से G N M A N M कर रखे हैं, चाहे आप फर्स्ट ईयर है G N M second year है या फिर आप थर्ड ईयर है, ओके, या फिर आप A N M first year है या फिर A N M second year है, यानी जो भी पैरामेडिकल जो भी जो है नर्सिंग से अपना एग्ज़ाम नवंबर में दिए थे एग्ज़ाम, उन सभी के लिए अपडेट 20 तारीख को अपडेट आ गया है, बट थोड़ा सा लेट है, उसके लिए सॉरी। आपको मैं बताऊंगा कि जो लोग बार-बार मैसेज कर रहे थे कि जब भी कोई अपडेट आएगा बताइएगा बताइएगा, तो लीजिए आपके पास अपडेट आ चुका है। बहुत कम ही समय दिया गया है रीचेकिंग और रीटोटलिंग के लिए, समझ गए। रीचेकिंग और रीटोटलिंग के लिए लिंक दिया गया है। आप चाहे अगर आप अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं हैं तो आप बिल्कुल जो है रीटोटलिंग रीचेकिंग करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हम आपको यहाँ पे चीज़ें दिखाते हैं। सबसे पहले चीज़ें देख लीजिए। आवश्यक सूचना, माह नवंबर 2023 में आयोजित नर्सिंग पैरामेडिकल डिप्लोमा प्रशिक्षणों के परीक्षा फल घोषित किए जा चुके हैं। रिजल्ट आ चुका है, आप लोग को पता है। जो अभ्यर्थी अपन अपनी उत्तर पुस्तिका का मतलब आंसर बुक, जो आंसर कॉपी है उसका अगर आप लोग अवलोकन एवं पुनः मूल्यांकन, अवलोकन मतलब या फिर पुनः रीचेकिंग करवाना चाहते हैं तो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं आप, तो वह कार्यालय की अधिकृत वेबसाइट डब्ल्यू डब्ल्यू इतना पर सिक्योरिटी पैनल, ठीक है, सिक्योरिटी स्क्रूटनी, ठीक है, सॉरी स्क्रूटनी पोर्टल के लिए लिंक इतना दिया गया है पर क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन करते हुए अपनी उत्तर पुस्तिकाओं का अवलोकन तथा पुनः मूल्यांकन हेतु आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, कब तक कर सकते हैं? स्क्रूटनी पोर्टल का लिंक उनतीस तीन यानी उनतीस मार्च तक ही खुला रहेगा। ग्यारह बज के पचपन मिनट तक यह खुले रहेंगे, ठीक है, उपलब्ध रहेगा। तो अगर जो भी लोग चाहते हैं कि आप अपने किसी सब्जेक्ट में नंबर कम आया है या आप दो चार पाँच नंबर से दस नंबर से फेल कर गए हैं, दस नंबर वाले का तो संभावना कम ही रहता है बढ़ने का, बट फिर भी आप कर सकते हैं, सप्लीमेंट्री से पहले आप इसको कर सकते हैं। ठीक है, तो जो भी लोग का रिजल्ट ख़राब हुआ है यूपी में, यूपी में बहुत ज़्यादा रिजल्ट ख़राब होता है जैसा कि आपको पता है, और दो चार पाँच नंबर से अगर रिजल्ट ख़राब है, छः नंबर से, सात नंबर से, मैक्सिमम दस नंबर तक अगर ख़राब है तो मैं कहूँगा करिए, अन्यथा आपका पैसा बर्बाद ही जाएगा। दस से ऊपर जितना भी मार्क्स आपके हैं, दस में भी मुश्किल लगता है कि आपको ठीक हो पाएगा, मुश्किल तो दो नंबर में भी लगता है कि हाँ बढ़ पाएगा आपका, लेकिन दस तक थोड़ा सा मान सकते हैं कि हाँ हो सकता है चीज़ें बेटर हो सकता है, इसलिए आप कर सकते हैं। ठीक है, ये सारा चीज़ें हैं। फी कितने लगेंगे प्रति विषय? अब फर्स्ट ईयर में चार सब्जेक्ट है, सेकेंड ईयर में चार सब्जेक्ट, थर्ड ईयर में दो सब्जेक्ट है। तो आप प्रति विषय अगर एक सब्जेक्ट में करते हैं तो पाँच सौ रुपये भुगतान करने पड़ेंगे, ठीक है। तथा अवलोकनों उपरांत यदि अभ्यर्थी उत्तर पुस्तिका का पुनः मूल्यांकन कराना चाहते हैं तो प्रति विषय एक हज़ार रुपये की भुगतान करना होगा। देखिए, प्रति विषय अगर आपको सिर्फ री एवेलुएट करवाना है, अवलोकन करवाना है तो पाँच सौ रुपये, और आप चाहते हैं कि नहीं अवलोकन के साथ में मेरा कॉपी को फिर से चेका जाए, पुनः मूल्यांकन किया जाए, तो उसके लिए एक हज़ार रुपये पर विषय से आपको भुगतान करना पड़ेगा। यानी रीचेकिंग के लिए ज़्यादा फी है, समझ गए। तो ये चीज़ें हैं। और रीटोटलिंग करवाते हैं तो कम है, समझ गए। चूँकि इसमें पुनः मूल्यांकन में होता यह है कि फिर से जो है आपके कॉपी को चेक किया जाता है, तो इसके लिए एक हज़ार फ़ी है और इसके लिए पाँच सौ फ़ी है। ओके, चलिए नोट, उत्तर पुस्तिका का अवलोकन एवं पुनः मूल्यांकन हेतु आवेदन उपरोक्तानुसार ऑनलाइन माध्यम से ही स्वीकृत किए जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप करना चाहते हैं बिल्कुल कीजिए, और आपको सिर्फ यह ऑनलाइन ही किए जाएंगे, ऑफलाइन अब की बार नहीं है। पिछले बार यह चीज़ें ऑफलाइन था, ऑफलाइन में परेशानी भी होता है। आप चाहें तो इस चीज़ को खुद से भी कर सकते हैं, ठीक है। इस चीज़ को चाहें तो आप खुद से भी कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। वहां से सॉरी, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्ट उस पोर्टल पर जाकर आप जो है कर सकते हैं ऑनलाइन, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, जो लोग ज़रूरी है कीजिए। धन्यवाद।